Hello everyone, welcome back to our channel Bundle of Learning. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सेकंड क्लास के बच्चों के लिए फाइनल टर्म एग्जाम का sample question paper. So first question is, सही विकल्प पर गोला करें। अमीर का विलोम शब्द है, अमीर का विलोम शब्द है गरीब। सूरज का पर्यायवाची शब्द है, सूरज का पर्यायवाची शब्द है रवि। आलस करने वाला कहलाता है, आलस करने वाला कहलाता है आलसी। सूरज पतंग उड़ा रहा है में क्रिया शब्द है, सूरज पतंग उड़ा रहा है में क्रिया शब्द है उड़ा रहा। किसी काम के करने या होने को क्या कहते हैं? किसी काम के करने या होने को कहते हैं क्रिया। अगला क्वेश्चन है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से उचित मिलान करो। जो बगीचे की देखभाल करता है, जो बगीचे की देखभाल करता है वो कहलाता है माली, तो इसका आ जाएगा फर्स्ट। महीने में एक बार होने वाला, महीने में एक बार होने वाला कहलाता है मासिक, तो ये हो गया सेकंड। जो गीत गाता है कहलाता है गायक, ये हो गया थर्ड। परिश्रम करने वाला, परिश्रम करने वाला कहलाता है परिश्रमी, ये हो गया फोर्थ। अगला क्वेश्चन है, सही विलोम शब्द लिखिए। उल्टा, उल्टा का हो जाएगा सीधा। गरम, गरम का विलोम शब्द होगा ठंडा। दिन, दिन का रात। दूर का पास। ऊंचा का नीचा। अगला क्वेश्चन है, उचित विशेषण शब्द पर गोला करें। फर्स्ट is, एक पक्षी हरे पेड़ पर बैठा है। कितने पक्षी हैं? एक, तो एक हो गया विशेषण। पेड़ कैसे? हरा, तो हरा क्या हो गया? विशेषण। तो एक पक्षी हरे पेड़ पर बैठा है, हरे और एक दोनों यहाँ पे विशेषण है। दो लड़के बात कर रहे हैं, कितने लड़के हैं? दो, तो दो विशेषण हो गया। गमले में लाल फूल खिला है, कैसा है फूल? लाल है, लाल विशेषण है। रीना के पास रंगीन छाता है, कैसा है छाता? रंगीन, तो रंगीन विशेषण है। तो इनके ऊपर हम गोला करवा देंगे। अगला क्वेश्चन है, खाली स्थान भरे। आंख के पर्यायवाची, आंख के पर्यायवाची होते हैं नेत्र, नयन। दादाजी टहल रहे हैं, ये एक वाक्य है, दादाजी टहल रहे हैं में क्रिया शब्द है टहल, टहलना क्रिया शब्द है। पानी के पर्यायवाची हैं, पानी के पर्यायवाची हो जाएंगे जल और नीर। दूध गरम है में विशेषण शब्द है, दूध कैसा है? गरम, तो गरम क्या हो गया? विशेषण। सदा सत्य बोलने वाला क्या कहलाता है? सदा सत्य बोलने वाला सत्यवादी। शेर दहाड़ रहा है में क्रिया शब्द है, शेर दहाड़ रहा है में क्रिया शब्द है दहाड़, दहाड़ना क्रिया हो रही है।
रात के पर्यायवाची शब्द है, रात के क्या हो जाएंगे? रात्रि, निशा। सोनू डैश रही है, क्रिया शब्द यहाँ पे लिखना है, जो भी हमें उचित क्रिया शब्द लगता है वो यहाँ पे हमें लिखना है। तो सोनू कुछ भी लिख सकते हैं, खा रही है, सो रही है, तैर रही है, खेल रही है। तो सोनू खेल रही है, तो खेल क्या हो गया यहाँ पे? क्रिया शब्द। नेक्स्ट है अनुच्छेद लेखन, किसी एक विषय पर लिखें, शब्द सीमा सत्तर से अस्सी शब्द। प्रिय फूल, पेड़ों का महत्व, होली। अनुच्छेद लेखन में विषय दिए जाते हैं, उनमें से किसी भी एक विषय पर लिखना होता है और उसकी शब्द शब्द सीमा यहाँ पे दी गई है सत्तर से अस्सी शब्द। तो जैसे यहाँ पे टॉपिक दिए गए हैं प्रिय फूल, पेड़ों का महत्व, होली, तो जो भी आपके बच्चे के स्कूल के अंदर जो टॉपिक करवाए गए हैं वो टॉपिक यहाँ पे चूज कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप अनुच्छेद लेखन करवा सकते हैं। अगला प्रश्न है डायरी लेखन और कहानी लेखन। डायरी लेखन और कहानी लेखन में से कोई भी एक टॉपिक भी आ सकता है, दोनों भी आ सकते हैं। डायरी लेखन के अंदर क्या होगा, कोई भी एक विषय दिया जाएगा उसके ऊपर डायरी लिखनी होगी। जैसे हमने इंग्लिश के पेपर के लिए किया था वैसे यहाँ पे हिंदी के पेपर में करना होता है। डायरी लिखने का एक तरीका होता है, एक प्रोसेस होता है, एक फॉर्मेट होता है, वो फॉलो करते हुए आपको किसी भी एक विषय के ऊपर डायरी लिखनी है। जैसे पुरस्कार मिलने की खुशी और प्रिय मित्र से मुलाकात, ये दो टॉपिक मैंने लिए हैं। तो आपके बच्चे के स्कूल में अगर ये टॉपिक करवाया गया है तो उनके वो कौन से टॉपिक्स के ऊपर ये डायरी लेखन लिखाया गया है, करवाया गया है, वो आप चूज़ कर सकते हैं और उनको यहाँ पे प्रैक्टिस करवा सकते हैं। तो यहाँ पे इनमें से पुरस्कार मिलने की खुशी और प्रिय मित्र से मुलाकात, इनमें से किसी एक विषय पर डायरी लेखन करना है या फिर अपनी मनपसंद की कोई कहानी लिखें। बच्चों को कहानी लिखना भी सिखा दिया जाता है सेकंड क्लास में, तो बच्चे अपनी पसंद से कोई भी कहानी लिख सकता है। जैसे कि जैसे हम इंग्लिश में कहानी पढ़ते हैं वैसे हिंदी की कहानियाँ होती हैं, तो इनमें हिंदी की कोई भी कहानी यहाँ पे बच्चा अपनी पसंद से लिख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चित्र वर्णन। चित्र वर्णन के अंदर चित्र देखकर सत्तर से अस्सी शब्दों में वर्णन करो। जैसे हम इंग्लिश में चित्र वर्णन करते हैं, पिक्चर राइटिंग करते हैं, वैसे ही सेम क्वेश्चन ये हिंदी में भी आता है। चित्र वर्णन, आपको एक पिक्चर दी जाएगी और उस पिक्चर को देखकर सत्तर से अस्सी शब्दों में उसका चित्र वर्णन करना होगा। अगला प्रश्न है गद्यांश। जैसे हमने इंग्लिश में पैसेज किए थे वैसे हिंदी के अंदर होते हैं गद्यांश। सेम ही ग्रामर टॉपिक होते हैं इंग्लिश और हिंदी के अंदर। जो हम इंग्लिश में ग्रामर टॉपिक करते हैं सही सेम आपके हिंदी में भी वही ग्रामर टॉपिक होते हैं। तो यहाँ पे टॉपिक है गद्यांश और हिंदी के अंदर भी आपको एग्जाम के अंदर दो गद्यांश मिलेंगे, दो प्रिपेयर करवाने होंगे बच्चे को। मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल, एक ही एक का एग्जाम्पल लिया है, आपको दो प्रिपेयर करवाना है, दो गद्यांश एग्जाम में आते हैं। तो जैसे हम इंग्लिश में पैसेज करते हैं, पैसेज पढ़ते हैं और उसके बेस पे आंसर करते हैं, वैसे हिंदी में होता है सेम इस गद्यांश को पढ़ना है और इसके बेस पे हमें प्रश्नों के उत्तर करना है। तो देखिए गद्यांश, सुबह का समय था, सूरज की किरणें धीरे धीरे खिलखिलाती हुई खिड़की से अंदर आ रही थी। नींद से जगा हुआ छोटा बच्चा बिस्तर से बाहर निकला और खिड़की के पास गया। उसने बाहर देखा कि एक सुंदर पक्षी एक पेड़ पर बैठा था और चहक रहा था। बच्चा पक्षी को देखकर बहुत खुश हुआ। उसने पक्षी को आवाज दी, लेकिन पक्षी उड़ गया। बच्चा बहुत उदास हुआ। वह पक्षी को देखने के लिए बाहर जाना चाहता था, लेकिन वह बहुत छोटा था, वह बाहर नहीं जा सकता था।
बच्चा खिड़की से बाहर पक्षी को देखता रहा और सोचता रहा कि वह एक दिन पक्षी की तरह उड़ सकेगा। गद्यांश हमने पढ़ लिया। अब गद्यांश के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला क्वेश्चन है, बच्चे ने नींद से जागकर क्या किया? बच्चे ने नींद से जागकर क्या किया? बच्चे ने नींद से जागकर बिस्तर से बाहर निकला और खिड़की के पास गया। अगला प्रश्न है, सुंदर पक्षी क्या कर रहा था? सुंदर पक्षी क्या कर रहा था? सुंदर पक्षी पेड़ पर बैठा था और चहक रहा था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के गद्यांश में से विलोम शब्द लिखिए। गद्यांश में से हमें इनके विलोम शब्द छांटने हैं, जैसे अंदर, अंदर का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? बाहर। तो देखिए यहाँ पे निकल लिखा हुआ है, ये रहा बाहर। अगला है बड़ा, बड़ा का क्या हो जाएगा? छोटा। तो देखिए गद्यांश में है छोटा, ये रहा, दोनों के विलोम शब्द हो गए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के गद्यांश में से वचन बदलकर लिखें। बच्चे का वचन बदल के क्या लिख देंगे? बच्चा। तो देखिए ये शब्द है यहाँ पे बच्चा। अगला वचन बदल के लिखना है खिड़कियां, खिड़कियां का क्या हो जाएगा? खिड़की। तो ये है खिड़की, ये दोनों हो जाएंगे इसके आंसर। नेक्स्ट है, गद्यांश पढ़कर खाली स्थान भरिए। सूरज की किरणें धीरे धीरे डैश हुई खिड़की से अंदर आ रही थी। तो इसका आंसर हो जाएगा सूरज की किरणें धीरे धीरे खिलखिलाती हुई खिड़की से अंदर आ रही थी। तो यहाँ पे आ जाएगा खिलखिलाती। नेक्स्ट है, बच्चा सोचता रहा कि वह एक दिन डैश की तरह उड़ सकेगा। तो देखिए लास्ट लाइन में है ये, बच्चा सोचता रहा कि वह एक दिन पक्षी की तरह उड़ सकेगा। तो यहाँ पे आ जाएगा पक्षी। सो, अगर आज का वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching.